बलून की तरह फूले फूले मैं लेकर आई हूँ आज आपके लिए aalu ke paraathe की एक मज़ेदार सी रेसिपी, जो कोने कोने में आपको स्टफिंग मिलेगी आलू की और एक पेड़े के बनाने वाले हैं। माशाल्लाह बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ निशा, आज मैं आपके साथ share कर रही हूँ aalu ke paraathe की मज़ेदार सी recipe. वीडियोस में सी पसंद आती हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन जरूर याद से ऑन कर लेना, आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सबसे पहले हमने यहाँ पर काम थोड़ा सा आसान कर लिया है, क्योंकि यहाँ पे हमने आलू को ऑलमोस्ट पहले ही बॉईल कर लिया है। तो आलू को हमने अभी अभी बॉईल करा है और थो-, ये थोड़े ठंडे भी हो गए। तो आप यहाँ पर किसी मैसर से या फिर कद्दूकश से इसको, या तो आप कद्दूकश कर लें या फिर किसी मैशर से बिल्कुल बारीक सा मैश कर लेना है। यहाँ पर थोड़े भी मोटे नहीं रहने चाहिए। पहले आलू को ट्रिक के लिए मैं आपको बता दूं, बहुत अच्छी ट्रिक है ये जो मैं आपको दे रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे आलू हमारे बहुत अच्छे से मैश हो जाएंगे और आलू को हम ज़्यादा देर रखे हुए नहीं रहेंगे। अगर आपने आलू बॉईल कर रखे हैं तो उन्हें पानी से फ़ौरन से बाहर निकाल लें, वरना जो हमारा ये भरता बनना है ये बिल्कुल पतला हो जाएगा, उससे हमारे जो पराठे वो ख़राब हो जाएंगे। अभी हमने ब-, दो मीडियम साइज़ की ले ली है प्याज, उसको मैंने बारीक चॉप कर लिया और उसका पानी ज़रूर निकाल लें, हाथ से भींच के या फिर किसी कॉटन के कपड़े में। अब यहाँ पे ले लिया मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, जो कि मैंने तीन से चार ले ली थी। हाफ टी स्पून अदरक का पेस्ट है, हाफ टी स्पून लहसुन का पेस्ट है, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। आज यहाँ पर आ जाती है हमारी कसूरी मेथी, जो कि मैंने लिए मैंने वन टीस्पून। अब यहाँ मुट्ठी भर ले लें हरा धनिया, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ। अब आ जाते हैं हमारे सूखे ड्राई मसाले। वन टीस्पून ले लिया मैंने भुना कुटा जीरा, एक टीस्पून ले लिया चाट मसाला, एक टीस्पून ले लिया मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून से कम थोड़ी सी हल्दी ले ली है, वन फोर टी स्पून गरम मसाला, वन फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, अब वन फोर टी स्पून ही ले लिया है हमने यहाँ पर हींग। तो हींग जरूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। नमक ले लिया है हमने अपने टेस्ट के हिसाब से, हमें काला नमक भी डाल रही हूँ, यानी कि ब्लैक नमक हाफ टी स्पून, और रेगुलर नमक है हमारा हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा, यानी कि अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं नमक और मिर्च। वो सारे चटपटे ड्राई मसाले इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ धनिया मैंने नहीं डाला था, धनिया यहाँ पर हम हैंड टू हैंड यहाँ पे साबुत धनिया है, जिसको या तो आप इसे मिक्सर में थोड़ा सा चला लें या फिर किसी चीज़ से कूट लें। तो यहाँ पर हम दरदरा रखेंगे और अब इन सारे इंग्रेडिएंट को अब अच्छे से इसे कर लेंगे मिक्स। तो यहाँ पे आलू की स्टफिंग हमारी बहुत ज़्यादा चटपटी बनने वाली है, यानी कि aalu ke paraathe की जो हम स्टफिंग बना रहे हैं बहुत ज़्यादा मज़े की और चटपटे बनने वाली है। इसे घर में सभी पसंद करेंगे माशाल्लाह, इतने गजब के लगते हैं ये पराठे, एकदम फूले फूले और बिना फटे बनाएंगे हम एक पेड़े के। तो देखिए यहाँ पर हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है आलू की। अब हम इसे साइड में रख देते हैं और कर लेते हैं आगे की तैयारी। तो फूले फूले aalu ke paraathe बनाने के लिए हमारी पहली टिप्स थी कि हमें आलू की जो स्टफिंग तैयार करनी है वो इस तरह तैयार करनी है। अब यहाँ आ जाती है हमारी दूसरी आलू की पराठे बनाने की टिप्स, यानी कि जो टिप्स ये है, हमने यहाँ पर आटा ले लिया है, छान कर आटे को लेना है। अब यहाँ पर नमक डाल देंगे, मैंने डाल लिया वन टीस्पून नमक ले लिया। अगर मैं आपको ग्राम से बता दूं तो आटा यहाँ पर हमने लिया है चार सौ ग्राम करीब। अगर मैं आपको बता दूं तो ये चार से पाँच कप है हमारा आटा, और इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे। तो एकदम से ठंडा और एकदम से गर्म पानी हम यहाँ पे कोई भी नहीं ले रहे, नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी है।
अच्छे से हमें इसको डो को तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको डो बता दूँ, आपको ज़्यादा टाइट और ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना। नॉर्मली जैसे हम घर का आटा लगाते हैं ना, बस उसे थोड़ा सा हमें हल्का सा सॉफ्ट लगाना है। और बाद में लगा देंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। और कुकिंग ऑयल लगाने के बाद फिर से हम इसकी करेंगे गुंदाई। तो यहाँ पे गुंदाई करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जिस टाइम हम aalu ke paraathe बनाते हैं ना, तो वो सॉफ्ट और फूले फूले और एकदम बिना स्टिफिंग को बाहर निकले हम यहाँ पे aalu ke paraathe बनाकर तैयार करने वाले हैं। क्योंकि ये ट्रिक जो मैं आपको बता रही हूँ ये कोई आपको नहीं बताएगा, इसीलिए कभी भी मैं कहती हूँ वीडियो को फुल वॉच कीजिए, एक भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। तो देखिए आटा हमारा तैयार हो गया एकदम सॉफ्ट। अब यहाँ पर अब आ जाते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पर आप सोच रहे हो निशा गैस पे इस पे पैन में क्या बना रही है, यहाँ पे डाल देंगे दो से तीन टेबल कुकिंग ऑयल। मैं रिफाइंड ऑयल में बना रही हूँ, आप कोई भी मस्टर्ड ऑयल ले सकते हैं। तो यहाँ पर डाल देंगे लहसुन की कलियाँ, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ले लें और तीन बड़े साइज़ के ले लें टमाटर, जिसको हमें बीच में से कट कर लेना है और इस तरह हम इसे रख देंगे। यानी कि जो बीच का हिस्सा है बीच वाला हिस्सा मैं नीचे कर लेना, स्किन वाला हिस्सा मैं ऊपर की साइड कर लेना और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे ढककर कुक कर लेंगे। तो यहाँ तीन से चार मिनट लग सकते हैं आपको इसे कुक करने में। तो देखिए यहाँ पर मेरे पाँच मिनट लगे हैं, तीन से चार मिनट तो नहीं लगे, लेकिन क्योंकि मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पे करे थे। अब यहाँ पर हमें इसकी स्किन निकाल लेनी है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई। आप इसे हाथ से निकाल लें या फिर किसी भी चीज़ से, और फिर बाद में इसे मैश कर लेंगे। तो लहसुन भी हम मैश कर लेंगे अपने टमाटर के साथ ही। तो ये चटनी बहुत अच्छी लगती है। अब यहाँ पर मैंने हरी मिर्च, हरा धनिया और प्याज कट कर ली है। तीनों चीज़ों को साथ में ही चॉपर में चॉप कर लिया है। बहुत जल्दबाजी में बना रही हूँ ये चटनी में, क्योंकि एक साइड ही मैं मुझे तैयार करने हैं पराठे और यहाँ पर चटनी भी तैयार कर रही हूँ। हाफ टी स्पून डाल दिया मैंने मिर्च पाउडर और यहाँ डाल दिया है हाफ टी स्पून नमक। तो नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं। मैंने मिर्च पाउडर इसलिए कम डाला क्योंकि यहाँ पर मैंने हरी मिर्चें भी कट करी हैं। अब इसे निकाल लेते हैं अपनी चटनी को सर्विंग बाउल के अंदर और यहाँ पर पराठे के लिए बनकर तैयार हो चुकी है हमारी प्यारी सी लाजवाब चटनी। अब यहाँ आटे ने हमारा रेस्ट ले लिया है, तो फटाफट से लोई तोड़ लेते हैं और बना लेते हैं अपने पराठे। तो देखिए आप कितने मोटे बना रहे हैं, कितने पतले बना रहे हैं अपने घर के हिसाब से, लेकिन जैसे मेरे घर में बनते हैं ना ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला, जैसे हम नॉर्मली घर की रोटी बनाते हैं ना, बस उससे हल्की फुल्की सी हमने लोई कर थोड़ी कम ले ली है और दो टेबल भर के ले लें यहाँ पर स्टफिंग आलू की। तो थोड़ी सी ज़्यादा ही लें क्योंकि aalu ke paraathe में मैं बहुत ज़्यादा स्टफिंग भर भर के लेती हूँ, तभी अच्छा लगते हैं aalu ke paraathe, क्योंकि सर्दियों में तो मज़ा ही कुछ अलग होता है aalu ke paraathe खाने का, क्योंकि नए आलू होते हैं माशाल्लाह उसका टेस्ट भी ज़बरदस्त होता है। तो देखिए एक लोई हमने इस तरह ले ली है और सूखे आटे में इस तरह डस्ट करेंगे और फटाफट से इस तरह इसको जो हमारी स्टफिंग है चारों तरफ कोनों कोनों फैल जाएगी। यहाँ पे हम दो रोटी वाला नहीं बना रहे, सीधा बना रहे हम एक रोटी वाला। तो एक पेड़े के बना रहे हैं हम aalu ke paraathe. अब हल्के हाथ से घुमाते जाएंगे और आगे को धक्का देंगे, फिर पीछे की साइड, आगे को धक्का देंगे, फिर पीछे की साइड। तो इस तरह aalu ke paraathe बनते हैं। बहुत ही हल्के हाथ से यहाँ पर हमने बेल लिया है इसे, अपने एक पराठे को बनाकर तैयार कर लिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी स्टफिंग है ऊपर तक आपको नजर आ रही होगी, लेकिन फटेंगे बिल्कुल भी नहीं, फूलेंगे ये फिर भी।
तो देखिए जैसे जैसे हमारा पराठा सिक जाएगा उसको हम दूसरी साइड चेंज कर देंगे। अब यहाँ पे लगा देंगे हम ऑयल। आप चाहे ऑयल लगाएं चाहे बटर लगाएं, और दूसरा हिस्से पे पलट देंगे, वहाँ पे हम ऑयल लगा देंगे। या मैं रिफाइंड ऑयल में बना रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर बटर भी लगा सकते हैं। पलटते पलटते इसे सेक लेंगे और देखिए कैसे गुब्बारे की तरह फूला फूला बनकर तैयार हो चुका है हमारा aalu ka paratha. तो सारे इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। मैं आपको एक और बनाकर दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने एक और बना लिया है। सीधा उस पर लगा देंगे अपने ऑयल। तो यहाँ पर दूसरी साइड चेंज कर देंगे। अगर आपको पराठे थोड़ा क्रिस्पी चाहिए तो गैस का फ्लेम स्लो कर लें, और अगर आपको पराठे सॉफ्ट चाहिए तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। अब जैसे हमारी एक साइड सिक जाएगी तो दूसरी साइड हमने पलट दिया। यहाँ पर भी अपना रिफाइंड वगैरह लगा देंगे, या घी में बना रहे हैं या फिर रिफाइंड में, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप देख सकते हैं पराठा यहाँ पर किस तरह फूल रहा है। तो इस तरह फूले फूले बनते हैं एक पेड़े के पराठे, और aalu ke paraathe ही जा लाजवाब लगते हैं इस चटनी के साथ। एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए यहाँ पर हम इसे सेक लेंगे प्यारा सा कलर आने तक। तो माशाल्लाह बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करो। ट्राई करें तो मुझे <laughs> कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो बस फटाफट से निकाल लेंगे और सारे इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पे नीचे रख लें एक टिश्यू पेपर जिस पे एक्स्ट्रा हमारा ऑयल घी जो होता है वो निकल जाए, और सीधा करेंगे इसे एंजॉय अपनी चटनी के साथ और दही के साथ, और साथ में रख लिया है हमने बटर। तो माशाल्लाह लाजवाब रेसिपी लेकर आई हूँ मैं आपके लिए। आप इसे लंच में खाएं, डिनर में खाएं, या फिर बच्चों के स्कूल लंच बॉक्स के अंदर आप इसे पैक कर सकते हैं। तो माशाल्लाह ऐसी वीडियो देखने के लिए बने रहें, जुड़े रहें, निशा को फॉलो करें, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। ऐसी वीडियो मैं आपके साथ लाती रहूँगी, शेयर करती रहूँगी। बस आपका प्यार और आपका सपोर्ट चाहिए मुझे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में ज़रूर याद रखना। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लेना। अल्लाह हाफिज़।